की बात है, बहुत बड़ी बाबा साहब के साथ गद्दारी भी है कि बाबा साहब ने हमें इसलिए नहीं कहा था कि भाई तुम संगठन होकर अपनी डफली बजाते रहना, अपनी पॉकेटें भरते रहना।
Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
बहल सर, एक बड़े कमाल की बात है कि जितने भी हमारे समण संघ या समण समाज या S C S T O B C समाज के जो लोग हैं, उन्होंने जितने भी संगठन बना रखे हैं, वो सारे ही लोग ये कहते हैं कि लोगों को इकट्ठा करना है, संगठित करना है, मगर वो खुद लाखों संगठन में टूटे हुए हैं और कभी अपने आप को इकट्ठा होने की बात नहीं करते। ये जितने भी लोग हैं, जो पदाधिकारी हैं, जो बुद्धिजीवी हैं, जो उसमें काम करते हैं, वो इस बात को किस तरह से देखते हैं? ये बड़े कमाल की बात है, बताएं सर।
जय भीम, नमो बुद्धा। सुधीर जी, मैं इस चीज़ को इस तरह देखता हूँ कि हम जो लोग हैं वो हम किसी मूवमेंट से निकल के नहीं आए हुए। बाबा साहब Ambedkar अकेले एक लड़ाई लड़ते रहे, जिसका नतीजा ये हुआ कि उनके बलिदान से या उनकी इस हार्ड वर्क से हमें बहुत से अधिकार मिल गए। और जब अधिकार मिल गए तो हमने उन अधिकारों का आनंद लेना शुरू कर दिया। इसी श्रृंखला में आते हैं कि जो हम बाहर विदेशों में आकर लोग बस गए हैं, ये भी बाबा साहब की कुर्बानी और उसी संविधान की ब्लेसिंग की वजह से है। अब ये है कि अगर तो हम अपने अधिकारों को लड़ मर कर हासिल किए होते तो हम उनके विचारे में सोचते, उनके विचारे में जागृत रहते कि हमें ये अधिकार बचाने हैं, तो हमें लगातार इसके ऊपर नज़र रखनी पड़ेगी कि कई जो हमारे अधिकार हैं छिन रहे हैं तो क्यों छिन रहे हैं, ताकि उनको हमें रोकना चाहिए। तो ये जो आप बात कर रहे हैं कि भाई इतने संगठन बने, हम लोगों ने अपनी, एक तो हम सदियों से गुलाम थे, जो मैं मुझे अनुभव हो रहा है कि सदियों से गुलाम थे, हमें पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था, और पढ़ने लिखने के अधिकार ना होने की वजह से हम सोच विचार में बहुत कमज़ोर हो गए और भागीदारी में बहुत पीछे रह गए।
आ, लेकिन बाबा साहब Ambedkar के इस संविधान के लागू होने से एक नहीं, दो नहीं, करोड़ों लोगों को पढ़ने लिखने का अधिकार मिला। बाबा साहब तो खुद कहते हैं, उन्होंने बॉम्बे में अपने एक भाषण में कहा था जब उनके जन्मदिन पे आ, लोगों ने उनको बुलाया था और वहाँ एक ये सवाल रखा गया था कि बाबा साहब आपने इतने साल इतनी लंबी लड़ाई लड़ी, कुर्बानी करी, क्या हासिल हुआ आपको? ये मेरा ख्याल है 1956 की बात है। तो बाबा साहब ने कहा था कि भाई मुझे वैसे तो किसी, बाबा साहब ने कहा कि वैसे किसी भी आदमी को अपनी प्राप्तियाँ गिनवाने की इच्छा नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये कोई समझदारी नहीं है। लेकिन फिर भी अगर मैं मोटे मोटे गिनाऊं तो तीन जो उपलब्धियाँ मुझे नज़र आती हैं जो बहुत बढ़िया हैं, वो है कि वो दरवाजे सदियों से जो आपके लिए स्कूलों के, कॉलेजों के, यूनिवर्सिटीज़ के बंद थे एजुकेशन के लिए, वो दरवाजे मैंने खोल दिए हैं। और जिन लोगों को कभी बोलने का अधिकार नहीं था वो आज अपने अधिकार से बोल सकते हैं और अपनी आवाज़ उठा सकते हैं, अपनी आदमियत का प्रदर्शन कर सकते हैं। और अपने उसमें मैंने आप संविधान में आपको इतने अधिकार दिए हैं कि आप उन अधिकारों का सही इस्तेमाल करके आ, अपने लोगों के लिए ही नहीं, अपने आने वाले बच्चों के लिए भी उनका, उन अधिकारों का बचाव कर सकते हैं, उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और मुझे उम्मीद है, बाबा साहब कहते थे कि भाई आप उन अधिकारों का प्रचार प्रसार सही ढंग से करते हुए इस कारवां को आगे लेके जाएंगे। लेकिन हुआ ये है कि हमने उस कारवां को आगे ले जाने के लिए तरह तरह के संगठन बनाए। किसी को लगा कि भाई पॉलिटिक्स जो है वो बहुत बढ़िया बाबा साहब की एक then है, वोट का अधिकार है, मैं वोट से राजा बन सकता हूँ या राजा बना सकता हूँ, तो वो पॉलिटिकल में जुड़ गए। और जिनको लगा कि भाई समाज में काफ़ी ताना बाना में अभी ऊंच नीच है और इस उगड़ पुगड़ ज़मीन को एक स्थल करने के लिए समाज को इकट्ठा करना, वो समाज को इकट्ठा करने के जुड़ गए। और उसके बाद कुछ शिक्षा में चले के अधिकार को लेकर लगे कि भाई शिक्षा का अधिकार का बहुत प्रचार प्रसार होना चाहिए। तो हमने अपने अपने हिसाब से, अपने अपनी सोच विचार के हिसाब से हमने अपने संगठन बनाए। लेकिन एक चीज़ कॉमन रही संगठनों में कि बाबा साहब का जो बलिदान था या बाबा साहब की जो मूवमेंट थी उसको नज़र रख के हम सारा काम करते रहे। तो लेकिन हमने ये कभी नहीं देखा कि भाई छोटे छोटे संगठन जो हम बनाएँगे, या मतलब जो हम तीन चार संगठन बना रहे हैं, अगर हम एक ही अपना बड़ा संगठन बनाते और उसी के ऑफशूट ये सारे दूसरे अधिकार रहते, जैसे पॉलिटिकल है, आर्थिक है, रिजर्वेशन का है, फिर वोट का है और समाज की इक्वालिटी का है कि भाई किसको जो पीछे रह गया उसको कैसे प्रॉपर अधिकार मिले ताकि वो हमारे साथ आ। हमने अलग अलग अधिकार बनाने से जो इंडिकेटिंग इंडिकेशन दी जो रूलिंग क्लास थी कि भाई हम एक डायरेक्शन में नहीं काम कर रहे हैं। मैंने पहली बार अपनी भविष्य में कन्वेंशन में भी मैं कहा था कि भाई हम बात करते हैं पचासी और पंद्रह परसेंट की, लेकिन हम ये कभी रियलाइज नहीं करते कि भाई पंद्रह परसेंट एक ही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, एक ही लक्ष्य के लिए काम कर रहे हैं, एक साथ काम कर रहे हैं, और हम पचासी परसेंट लोग पचासी डायरेक्शनों में काम कर रहे हैं और पचासी डिफरेंट लक्ष्य के लिए काम कर रहे हैं और पचासी रास्तों पे डिफरेंट डिफरेंट चल रहे हैं, तो हम कैसे अपनी ताकत बना पाएंगे? तो इसलिए मुझे दे दिखाई दे रहा है कि भाई क्योंकि हमने बाबा साहब Ambedkar की मूवमेंट का प्रचार प्रसार करने की कोई ट्रेनिंग नहीं ले रखी, ना देश में ना विदेश में। जिसने बाबा साहब को जैसे समझा उसने बाबा साहब को वैसे ही प्रोजेक्ट कर दिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि भाई हम आ, अपनी अपनी ईगो, अपनी अपनी डफली, अपना अपना राग अलापते रहे। और जब हमें लगा कि भाई आ, हम इसमें कोई बहुत दूर नहीं आए, तो जहाँ हमें किसी को रोकना चाहा, होता क्या है, मैंने जो वेस्टर्न कंट्रीज में देखा है कि भाई एक मान लो पॉलिटिकल पार्टी है, जो पॉलिटिकल पार्टी का नेता जो हो एक इलेक्शन नहीं जिता सकता तो वो अपने आप ही रिजाइन कर देता है और दूसरे के लिए रास्ता खोल देता है कि भाई आप लोगों ने मुझे मौका दिया, मैंने कोशिश करी, लेकिन मैं जिस लक्ष्य के लिए आपने मुझे नेता बनाया था वो मैं लक्ष्य पूरा नहीं कर सका, इसलिए मैं रिजाइन करता हूँ और किसी और को फॉरवर्ड आने के लिए निमंत्रण करता हूँ। बहुत बार देखा है कि लोग कई बार उस नेता को दोबारा भी एक और चांस दे देते हैं, नहीं तो वो नया नेता ले आता है। भारत में मैंने जो देखा है वो ये है कि मान लो अगर हमने एक संगठन बनाया और संगठन का कुछ गोल रखे और ऑब्जेक्टिव रखे, अगर वो ऑब्जेक्टिव पूरे नहीं हुए, मान लो पाँच साल का पीरियड दिया, दस साल का पीरियड दिया, पंद्रह साल का पीरियड दिया, तो कोई प्रेसिडेंट भी, कोई सेक्रेटरी भी, कोई जो उसकी मैनेजमेंट कमेटी है वो रिजाइन नहीं करती कि भाई हम जिस काम के लिए आप लोगों ने हमें नॉमिनेट किया था, जहाँ आप लोगों ने हमें आगे किया था और हमारे हाथ में जो ताकत दी थी कि भाई आप हमें रिप्रेजेंट करो और सभी लोगों को यूनाइट करके आगे ले जाओ, लेकिन हम उनको यूनाइट नहीं कर पाए, इसलिए हम रिजाइन करते हैं और आप नए लोगों को ला सकते हैं। नहीं, मैं जो देख रहा हूँ कि जो लोग शुरू से संगठन बनाकर, एक कमेटी बनाकर, एक प्रेसिडेंट बने या जनरल सेक्रेटरी बने, वो संगठन टूट जाए, संगठन पीछे रह जाए, संगठन कोई भी अपनी मतलब जो गोल है उसको अचीव ना कर पाए, लेकिन वो उसको छोड़ने को तैयार नहीं। और ये अक्सर होता है कि भाई जो पीछे वाले लोग हैं, अगर वो कोशिश करते हैं कि जो आगे बढ़े हुए लोग हैं उनको पीछे हटाकर नया अपना आ, अपनी अपनी ताकत दिखाने के लिए वो आगे आना चाहते तो वो आने नहीं देते। तो फिर क्या होता है कि एक से दो संगठन हो जाते हैं। ऐसे ही मैं देख रहा हूँ कि मेरे देखते देखते ही इंडिया में भी और इवन विदेशों में भी एक संगठन के कई कई संगठन बन गए हैं, लेकिन किसी को अपने गोल को अचीव कितना किया कितना नहीं किया इसकी कोई परवाह नहीं है। और जब तक ये होता रहेगा, मुझे लग रहा है कि आ, मैं तो अक्सर कहता हूँ कि भाई ये नारा लगाने की कि भाई हम बहुजन हैं, लेकिन ये नारे की बजाय हम बहुजन नजर भी तो आने चाहिए ना। मैदान मैदान में लड़ने के लिए, जहाँ अपनी ताकत बनाने के लिए हम बहु न, बहुजन नजर भी आने चाहिए। अगर हम बहु न, बहुजन नजर नहीं आएंगे तो दुश्मन क्या आंखें बंद करके चल रहा, उसको दिखाई दे रहा कि ये कितने हिस्सों में बटे हुए हैं। तो हमारे अंदर तोड़ फोड़ करना, हमारे अंदर लड़ाई पैदा करना उसके लिए बहुत आसान हो जाता है। इसलिए मुझे लग रहा है कि अगर हम बाबा साहब को सही मायनों में समझना चाहते हैं तो बाबा साहब से या बाबा साहब के जीवन से कुछ सबक लेना चाहते हैं तो हमें बाबा साहब को इन टोटलिटी पढ़ना चाहिए। बाबा साहब ने आ, ऐसा नहीं कि धर्म की मूवमेंट एक बार चलाई और राइट्स की मूवमेंट एक चलाई, उन्होंने सभी लोगों को साथ लेकर सभी लोगों के राइट्स के लिए, उनकी एजुकेशन के लिए, उनकी जॉब्स के लिए, उनकी हेल्थ के लिए और उनकी एग्जिस्टेंस के लिए, सभी के लिए एक साथ लड़ाई लड़ी। तो हम क्यों आज अलग अलग लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं? ये हमें बाबा साहब Ambedkar की लड़ाई से सीखना चाहिए। वो कामयाब हुए तो इसलिए कामयाब हुए को वो एक एम को लेकर अपना काम करते थे और उस एम के क्या रिज़ल्ट देखना चाहते हैं वो पहले तय करते थे और फिर उसके ऊपर एक्शन करते थे। मैंने ऐसे बाबा साहब को सीखा है, देखा है। जय भीम।
बहल सर, जो आपने ये कहा कि जितने भी ये संगठन है अपने उद्देश्य को, अपने गोल को प्राप्त करें, क्या उनको अपना गोल पता है कि उनका उद्देश्य, उनका गोल क्या है?
ये देखिए, कहते तो सभी हैं, जैसे मैं मुझे जितने भी संगठनों में काम करने को मौका मिला है उनमें सबसे ज़्यादा अगर मैंने किसी संगठन में काम किया तो वो है bamcef. जब मैं bamcef के कार्यक्रम में पहली बार आया था तो मुझे ऐसा महसूस हुआ था कि ये एक ऐसा संगठन है जो आरएसएस के पैरेलल काम करेगा। कोई लड़े के लड़ाई, हमें कोई लड़ाई नहीं लड़नी, कोई हमें किसी को बुरा भला नहीं कहना, सिर्फ़ अपने लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागृता जागृत करना है। तो मुझे ऐसा महसूस हुआ था कि ये लोग जो कह रहे हैं कि हम छः हज़ार सात सौ तरतालीस जातियों को इकट्ठा करेंगे, ये बहुत बड़ा लक्ष्य है, मुश्किल लक्ष्य है। लेकिन जब मैंने उनकी कमिटमेंट देखी कि भाई बहुत से अच्छे अच्छे ऑफिसर उनमें जुड़े हुए हैं, बहुत से अच्छे अच्छे पॉलिटिकल नेता भी उनमें से जुड़े हुए हैं, तो ये लक्ष्य को पूरा कर लेंगे, क्योंकि वो दिल से ये कह रहे थे कि हम इस लक्ष्य को पूरा करेंगे। दस साल आते आते जो मैंने बिखराव देखा तो मुझे ऐसे लगा कि लक्ष्य पूरा करने की चिंता उनमें कम है और अपने आप को, अपनी ईगो को या अपने अहंकार को या अपनी पर्सनालिटी को ज़िंदा रखने की जो उनके अंदर है वो ज़्यादा है, जिसकी वजह से मैं ये दावे के साथ तो नहीं मैं, लेकिन मैं अपने सोच विचार के हिसाब से कह सकता हूँ कि जिस लक्ष्य के लिए वो सारे संगठन बने थे उस लक्ष्य को उन्होंने नहीं अचीव किया, ये मुझे नज़र आ रहा है। उनको पता है कि हमने नहीं अचीव किया।
ये बात तो खैर अब जग ज़ाहिर हो गई है कि सत्तर साल में जो उद्देश्य उनका जो भी रहा हो, कम से कम जो अधिकार थे जो बाबा साहब लाए थे वो रहने चाहिए थे, और वो अधिकार सारे चले गए, इसका मतलब संगठन फेल हो गए।
जी।
वो उनका जो भी उद्देश्य रहा हो, कम से कम अधिकार बचाने का या अधिकार बढ़ाने का उद्देश्य तो उनका दिखाई दिया नहीं।
जी। जी।
तो ऐसी हालत में एक बात जो देखी वो ये है कि जो कार्यकर्ता उन्होंने तैयार किए हैं वो कार्यकर्ता अभी भी अंधेरे में है। उनको अभी भी ये नहीं पता कि सत्तर साल में जो अधिकार बढ़ने चाहिए थे और अगर कारवां बढ़ता नहीं तो वहीं रुकता और रुकने की बजाय चला गया। इसका मतलब वो जो मेहनत कर रहे हैं या उनसे जो मेहनत करवाई जा रही है, उस मेहनत का परिणाम उल्टा आ रहा है। और अभी भी संगठन अपनी कोई समीक्षा या अपनी कोई बैलेंस शीट या अपनी कोई चेक लिस्ट देने को तैयार नहीं है, ना ही इस बात को एक्सेप्ट करने को तैयार है कि उनका फेलियर है और वो फेल है। तो ये जो सीधे साधे कार्यकर्ता हैं, इनको मायूसी से कैसे बचाया जाए?
देखिए सुधीर राज जी, मैं बहुत बार इस चीज़ की bamcef के लोगों के साथ भी मैं बात करता रहा हूँ कि भाई मान लो मैं बिजनेस में हूँ, लेकिन बिजनेस इसी शान से किया जाए कि भाई मैं बिजनेस में हूँ, उसमें दो आने बचे चाहे ना बचे, या मैं उसमें कामयाब हूँ या फेल हूँ, या मैं अपना खर्चा भी उठा पा रहा हूँ कि नहीं उठा पा रहा, ये इसकी रिव्यू करना मेरे हाथ में है कि मैं बिजनेस में आया और इस बिजनेस से मैंने क्या अचीव करना था। साल के बाद हम अकाउंट्स तैयार करते हैं, मैं देखता हूँ कि मुझे क्या लाभ हुआ, क्या हानि हुई, कहाँ हानि हुई, कहाँ लाभ हुआ, तो उसके हिसाब से मैं नए साल का काम स्टार्ट करता हूँ। ऐसे ही अगर bamcef में जो लोग काम कर रहे हैं उनको ये अगर वो अपने आप को रिव्यू करें कि हमने पाँच साल इस नेता के नीचे काम किया और पाँच साल में हमारी गति जो है वो अगर 2000 से 3000 तक चली गई, तो ये लाखों लोग जो हमारे इंतज़ार कर रहे हैं उन तक कब कब पहुंचेंगे? अगर नहीं पहुंचेंगे तो हमें अपना रास्ता बदलना पड़ेगा, अपना जो काम करने का तरीका बदलना पड़ेगा। अगर जो मेन लाइन में या मेन स्ट्रीम में जो लोग हैं जो आपको स्पेस नहीं दे रहे, तो उनके खिलाफ जाकर भी आपको ऐसा संगठन, ऐसा संघ या ऐसे लोग ढूंढने चाहिए जो इस चीज़ की चिंता कर रहे हैं कि बाबा साहब का वो कथन कि भाई अगर मैं अपने सिपाहियों को ये हदायत देता हूँ कि भाई जो ये कारवां मैं जहाँ तक खींच के लाया हूँ, बड़ी मुश्किल से खींच के लाया हूँ, अपने अपोजिशन के लोगों के साथ दिन रात लड़के खींच के लाया हूँ, तो अगर आप इसको आगे ना ले जा सको तो कोई बात नहीं, यही है वहीं छोड़ देना, लेकिन इसको पीछे मत जाने देना। तो हम अगर वहीं भी रोक कर हम इसको रिव्यू करते कि भाई जहां बाबा साहब छोड़ गए हैं उससे हम आगे नहीं ले जा रहे तो क्यों नहीं ले जा रहे, जब तक हम इन चीज़ों को रिव्यू नहीं करेंगे, जब तक इनके ऊपर विचार नहीं करेंगे और अपने से अच्छे योग्य पर्सन को आगे आने के लिए हम नेता नहीं कबूल करेंगे, तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। मैं फेल हो गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा सारा समाज फेल हो गया। मेरे समाज में बहुत से अच्छे अच्छे लोग हैं, बहुत सी अच्छी उनकी सोच विचार हो सकती है और जैसा वातावरण मुझे मिला है या जैसा वातावरण उनको मिला है उसमें बहुत अंतर है। वो अपने अपने हिसाब से काम करेंगे। तो आ, किसी मैं किसी को आ, अपनी संस्था में, अपने संघ में, अपनी ऑर्गेनाइजेशन में आगे ना बढ़ने दूं तो सबसे ज़्यादा नालायक मैं उन नेताओं को मानता हूं जो ये मानसिकता लेके बैठे हैं कि भाई ना हमने किसी को आगे आने देना है और ना बाबा साहब के Ambedkar के कारवां को पीछे जाने से रोकना है। अगर उनको दिखाई दे रहा है कि पीछे जा रहा है तो उनको ऐसे ऐसे लोग ढूंढने चाहिए जो उसको आगे ले जाने के लिए सक्षम पैदा अपनी ताकत लगा सकते हैं। जो ऐसा हो नहीं रहा, जो मुझे दुख की बात है कि भाई हम ऐसा सोच नहीं रहे। मैं तो आज भी देख रहा हूँ कि जो संगठन जो संगठन बीस, पच्चीस, तीस साल पहले एग्जिस्टेंस में आए थे और एक गोल लेकर आए थे, आज तीस तीस, पैंतीस साल के बाद भी उस गोल को वो रिव्यू नहीं करते नजर आ रहा है, उसको इंस्पेक्ट नहीं करते नजर आ रहा है, उसको एनालाइज करते नजर नहीं आ रहा है कि भाई हमने जीवन में क्या अचीव किया, क्या अचीव करने के लिए हम आए थे। तो इसलिए मैं तो उन सभी साथियों को भी जिनके साथ मैंने पिछले 20-25 साल से काम किया है, मैं उनको भी कहता हूं कि अगर आपके नॉमिनेटेड किए हुए जो नेता हैं, अगर वो सही ढंग से काम नहीं कर रहे, सही डायरेक्शन में काम नहीं कर रहे और सही लोगों के को साथ लेकर काम नहीं कर रहा है, तो उनसे अलग होकर भी आप कोई ऐसा संगठन ढूंढ सकते हैं, ऐसा संघ ढूंढ सकते हैं जो ज़्यादा शक्तिशाली है। तो छोटे संगठन को बड़े संगठन में शामिल होने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। जिनके पास ज़्यादा लोग हैं उनके बीच में हमें मिल जाना चाहिए। जितने हम ज़्यादा छोटे छोटे संगठन इकट्ठा होकर बड़ा संगठन बनाएंगे, उतनी हमारी ताकत बढ़ेगी। तो इसलिए मैं तो अपनी तरफ से उन लोगों को आग्रह ही कर सकता हूँ, विनती कर सकता हूँ कि आप रिव्यू करिए कि आपने जो काम किया है उससे क्या अचीव हुआ, क्या नहीं अचीव हुआ। अगर जो वो रियलाइज करते हैं कि संविधान ने, बाबा साहब ने संविधान में जो कुछ भी हमें दिया था, अगर आज वो सेवेंटी एटी परसेंट हमसे खुश गया है तो क्यों खुश गया है? किन की कारणों की वजह से खुश गया? क्या जो हमारे नेताओं की मिस गाइडेंस मिस लीडरशिप के वजह से खुश गया, जहाँ जो वर्कर हैं उनके काम करने की ताकत की वजह से रुक गया है। तो ये रिव्यू करेंगे तो हमें एक पिक्चर नज़र आएगी कि भाई हाँ यहाँ से हम गलत हुए, जहाँ से हम गलत हुए, जहाँ से हम गलत हुए, इसलिए हम फेल हो गए। तो उसको जैसे जैसे हम दुरुस्त करेंगे वैसे वैसे हमारी ताकत बढ़ेगी। हम अपनी गलतियों से सीख कर, इतिहास इसीलिए तो होता है कि इतिहास से हम सबक सीखें और सबक सीख कर जो गलतियाँ हैं उनको दुरुस्त करें। जो गलतियों को दुरुस्त करेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएँगे, ऐसी मेरी मानता है। धन्यवाद।
बहल सर, जितने भी संगठन हैं वो सारे के सारे बात तो करते हैं संवैधानिक स्ट्रक्चर की
जी।
और संविधान की, और बाबा साहब को सर्वोपरि मानते हैं, संविधान को सर्वोपरि मानते हैं, और अपने यहाँ जो काम करते हैं वो करते हैं जो व्यक्तिवाद है या जो मनुवाद का स्ट्रक्चर है या जो नेता का स्ट्रक्चर है उसके आधार पर। तो जितने भी ये नेता हैं, क्या आज तक ये बात इनमें से किसी नेता को समझ नहीं आई कि भाई ये जो स्ट्रक्चर है व्यक्ति का, नेता का, ये जो वो बनाते हैं दस पांच लोग एक कार्यकारिणी टाइप की बनाते हैं, बिना मतदान के वो चुन के आ जाते हैं, इसमें साधारण कार्यकर जो कार्यकर्ता उसका तो बेचारे का एक मत भी नहीं होता, एक वो तो ये भी नहीं कह पाता कि मेरे को ये प्रेसिडेंट पसंद है या नहीं है। तो जो अपने संगठन में या जो ये संगठन बनाते हैं उसमें उनका जो वर्कर है, जब वो साल में एक बार भी अपना मत नहीं बता सकता है और बंधुआ मजदूर की तरह वो काम करता रहता है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वहां नेता बदलना चाहिए या नेता आना चाहिए? क्योंकि नेता का सिद्धांत या नेता का स्ट्रक्चर तो किसी भी महापुरुष ने दिया ही नहीं, फिर ये कौन सा स्ट्रक्चर इस्तेमाल करते हैं वहां पर? इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, ये बात आपकी सच्ची है कि भाई जब ये ऑर्गेनाइजेशन बनाने का स्ट्रक्चर चालू हुआ तो तब लोगों ने ये फैसला किया कि भाई किसी ना किसी को नेता बना लेना चाहिए और उसकी गाइडेंस के नीचे हमें काम करना चाहिए।
लेकिन मैंने जितने संगठनों में काम किया है, ये समस्या वहाँ अक्सर देखी है कि जो जनरल जो जीएम होती है, जनरल मीटिंग, उसमें गुप्त रूप से किसी वर्कर की कोई ओपिनियन ली नहीं जाती कि ये जो नेता हमने या ये जो प्रेसिडेंट हमने बना रखा है, ये कितना अच्छा है या कितना ये काम में कामयाब हो रहा है। बस एक बार बना दिया, फिर वो उसने अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों का एक पैरामीटर बना लिया कि भाई ये मुझे सपोर्ट करेगा, ये मुझे सपोर्ट करेगा, ये वो सारे ओहदे जो है उन्हीं के बीच में बंट गए। तो आज मुझे ये महसूस हो रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल था कि हमें ऐसे लोगों को साथ लेकर एक ऑर्गेनाइज तरीके से काम करना है, जिसको वासा भी कहते हैं, ऑर्गेनाइज करो, तो वो सिद्धांत हमने छोड़ दिया और सिर्फ हमने इस जिसको हम कहते हैं शेल, इस शेल को अपना लिया कि भाई यहाँ जे प्रेसिडेंट रहेगा, जहाँ जे सेक्रेटरी रहेगा, खजांची रहेगा, जे वो सारी जे जो ओहदे हैं उसी में, उसी के इर्द गिर्द बांट लिए। और जब इलेक्शन भी होती है तो अगर जो आज प्रेसिडेंट है वो कल कह देता है मैं जनरल सेक्रेटरी हो जाऊंगा, जो आज जनरल सेक्रेटरी है वो उसको कल प्रेसिडेंट बना लेते हैं, उन्हीं लोगों के बीच में घूमती रहती है। इसका नतीजा ये हुआ है कि हमारे अंदर जो इंटेलेक्ट था वाइडर कम्युनिटी में, उसको मौका अपना प्रचार प्रसार करने का मौका नहीं मिला। और मौका ना मिलने का वजह यह हुआ कि अगर आ, कोई फेल्ड आदमी किसी संगठन को लीड कर रहा है तो वो फेल्ड ही लीड कर रहा है, तो उसकी जगह कोई उस संगठन को कामयाबी की तरफ ले जाने वाला आगे नहीं आने देना, ये बहुत बड़ा एक दुख की बात है। बहुत बड़ी बाबा साहब के साथ गद्दारी भी है कि बाबा साहब ने हमें इसलिए नहीं कहा था कि भाई तुम संगठन होकर अपनी डफली बजाते रहना, अपनी पॉकेटें भरते रहना और अपने घर परिवार, अपने ईगो, अपने अहंकार को पूरा करते रहना। नहीं, ऐसा नहीं कहा था बाबा साहब ने। बाबा साहब ने कहा था कि भाई हमारे, मेरे जो बलिदान है, मेरे बलिदान की जो आ, जो उसके उसके अधिकार हैं वो बहुत दूर दूर तक गाँव में जो बैठा है लोग उसको भी पहुँचना चाहिए। इसके लिए आपको संगठन बनाकर, ऑर्गेनाइजेशन बनाकर, प्रचार प्रसार को बढ़ाकर वहाँ तक पहुंचाना चाहिए। ऐसा हुआ नहीं है, हम बहुत बुरी तरह फेल हो गए हैं इसमें। और मुझे उम्मीद है कि जो लोग संगठनों में काम करते हैं वो ये नहीं देखें कि मैंने काम कितना किया, वो ये देखें कि मैं कहाँ खड़ा था आज से 20 साल पहले और आज मैं कहाँ खड़ा हूँ। मेरे, मुझे जो सुविधाएँ संविधान ने दी थी वो सुविधाएँ आज मेरे बच्चों के लिए कितनी बची हुई है, तो तो वो रियलाइज करेगा कि मैं फेल्ड आदमी हूँ। अगर वो इसी यही डफली बजाए जा रहेगा कि भाई मैं 20-25 साल से देखो मैं काम कर रहा हूँ, मैंने इतना काम किया, आ, इतनी सेवाएँ अपनी दी, चाहे उसका बेनिफिट कुछ हुआ समाज को या नहीं हुआ, लेकिन मैंने तो काम किया, इसलिए मुझे आपको आ, इस संगठन से बेदखल नहीं करना चाहिए। ये इनमें हमें थोड़ा सा नाप तोल करके सुधार करने की ज़रूरत है। और मैं तो ये मानता हूँ कि मान लो मैं किसी चीज़ में फेल हो गया, मैं किसी चीज़ को अच्छे ढंग से नहीं कर पा रहा, तो मुझे उम्मीद करनी चाहिए, मुझे इस चीज़ की तलाश करनी चाहिए कि भाई मेरे समाज के अंदर मेरे इर्द गिर्द वो कौन सा शख्स है, जो कौन सी महिला है जो मुझसे भी ज़्यादा इसमें योगदान दे सकती है और ये रुके हुए कारवां को उस ज़्यादा धक्का लगा सकती है, तो उसको आगे लाने के लिए जो नेता फेल्ड नेता है, जहाँ अपने आप में इतना शक्तिशाली नहीं है, उसको खुद ही उसको अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, तो ही हम आगे बढ़ सकेंगे, वरना तो हमारा सत्यानाश होता रहेगा, हम आँखें बंद करके देखते रहेंगे। जय भीम।
बहल सर, ये जो अभी पिछले कुछ सालों से और खास तौर से नौ महीने से जो समण संघ का बुद्ध से भी पहले का जो कंसेप्ट आया हुआ है और जिसके तहत में लोग बातचीत कर रहे हैं, देख रहे हैं, जुड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, और जो अब से पहले सत्तर साल पहले जो कंसेप्ट पे काम कर रहे थे, उन दोनों में बेसिकली कौन-कौन से मेजर डिफरेंस हैं जिसकी वजह से आगे हमें फायदा या नुकसान होने वाला है एज ए सोसाइटी?
देखिए, बाबा साहब ने जो एक मंत्र दिया हुआ है हमें कामयाब होने के लिए, वो है जिसको हमारे सारे लोग दिन रात चिल्लाते रहते हैं कि एजुकेट, ऑर्गेनाइज, एजिटेट। तो आ, कुछ लोग तो कहते हैं एजुकेट, एजिटेट फिर ऑर्गेनाइज करो, लेकिन मुझे लगता है कि सही जो है वो यही है कि भाई एजुकेट, ऑर्गेनाइज, then agitate. तो उसमें जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन बनी है उन सभी ने अपने वजूद को ज़िंदा रखने के लिए काम किया, उसके लिए चंदा लगाया, उसके लिए पैसे लिए और उन पैसों से फंक्शनें करी अच्छे अच्छे मंच लगाए, बहुत बहुत बड़े अच्छे भाषण दिए और साल के बाद, दो साल के बाद, छः महीने के बाद, तीन महीने के बाद स्टेटों में तरह तरह के वो फ़ंक्शन करते रहे। लेकिन at the end of the day अगर साल के बाद देखें तो हर साल प्रति साल हमारे जो राइट्स थे वो डिमिनिश होते गए, कम होते गए, लेकिन उनकी तरफ़ उन लोगों ने कोई ध्यान नहीं दिया। तो आप जिस आपके संग में मुझे एक बहुत बढ़िया चीज़ नज़र आ रही है जो जो मैं एहसास कर रहा हूँ, जिसके लिए मैं आपके साथ खड़ा हूँ और आपको साथ सहयोग कर रहा हूँ, उसमें ये है कि भाई एक तो मैं जो अनुभव किया है कि भाई आठ नौ महीने से इतने लोगों का इकट्ठे आना और डेली आना, ये अपने आप में बहुत बड़ा काम है। ये आपने बहुत बड़ी एक आपकी अचीवमेंट है। फिर उसमें तरह तरह के लोग हैं, आ रहे हैं, हर टाइप के डॉक्टर्स आ रहे हैं, इंजीनियर्स आ रहे हैं, प्रोफेसर्स आ रहे हैं, बिज़नेस पीपल आ रहे हैं और सामाजिक कार्यकर्ता आ रहे हैं। तो इतनी वैरायटी के लोगों को एक मंच पे लाकर इकट्ठे करके इतने महीनों से बांधे रखना, ये आप का बहुत बड़ा एक काम है और जिसको मैं आपकी इसके बारे में आप मैं आपकी बहुत सराहना करता हूँ। दूसरा ये जो है कि आपके संगठन में सबसे जो मुझे अच्छी बात ये लगती है कि आप कोई कहते हैं कि हम कोई चंदा नहीं लेंगे। क्यों? कि संगठन को चलाने के लिए चंदे की ज़रूरत नहीं है, लोगों की ज़रूरत होती है। तो हम जुड़ेंगे और जोड़ेंगे और अपनी बात रखेंगे और अपने महापुरुषों के विचारधारा का प्रचार प्रसार करेंगे और दूर गांव-गांव तक करेंगे। लेकिन उसके लिए ना किसी मंच की, ना फूल माला की और ना किसी माइक की ये हम बात नहीं करेंगे। हम आम लोगों के बीच में बैठकर आम लोगों की बात करेंगे। ये अपने आप में भी एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बहुत से लोग आ, मैंने जो अपने जीवन में देखा है कि बहुत से लोग जो आ, किसी संगठन को या संघ को या किसी भी मतलब ऑर्गेनाइजेशन को जब जन्म देते हैं, जिसने उसमें थोड़ा सा ज़्यादा पैसा खर्च दिया वो ही उसका मालिक हो जाता है। और जब पैसे की जाँच पड़ताल चालू होती है तो फिर एक से दो हो जाते हैं, दो से चार हो जाते हैं, ऐसे वो टूटते रहते हैं। तो अब जब मुझे इसमें ये अच्छी बात नज़र आ रही है कि जब आप किसी से पैसा लोगे नहीं और पैसे की प्रॉब्लम खड़ी नहीं होगी तो आपके टूटने का और एक से दो होने का, दो से चार होने का जो जो संभावना है वो अपने आप में ख़त्म हो जाती है। तो ये भी बात मुझे बड़ी अच्छी लगती है। दूसरा ये है कि आपने मर्दों के साथ साथ महिलाओं को भी पूरी तरीके से छुट्टी दे रखी है। हमारे मैंने बहुत से संगठन देखे हैं, आप जितने भी संगठन देखोगे bamcef के जहाँ जितने भी सामाजिक और आर्थिक बातें करने वाले हैं, उनमें ज़्यादातर आपको मर्द ही आगे बोलने वाले, मर्द ही ज़्यादा मैनेजमेंट में, मर्द ही हर जगह नजर आएंगे। हालांकि मैंने बहुत बार लोगों को कहता रहा हूं कि अगर हम मंच के ऊपर अगर सात लोग बैठे हैं तो सात लोग के बीच में तीन महिलाएं हमें नजर आनी चाहिए। क्यों कि बाबा साहब का सबसे बड़ा ये अचीवमेंट था कि वो महिलाओं के अंदर जागृति लाना चाहते थे और ब्राह्मणों का सबसे जो ज़्यादा जकड़ है वो हमारी महिलाओं के ऊपर है, अपनी संस्कृति अपनी कल्चर को थोपने का, ताकि वो अगर हमारी महिलाओं को काबू में रखते हैं तो आने वाले बच्चे सारे वो महिलाएं खुद ही उनके आ, आ, कल्चर में प्रवेश करवाती रहती है। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। मैं जब से जुड़ा हूँ मैंने बहुत महिलाओं के भी सेशन देखे हैं। महिलाओं के अंदर आज बात करने का तरीका, सोच विचार का तरीका और अपने आप को प्रेजेंट करने का तरीका बहुत बड़े पैमाने पे मैं उसमें सुधार होता देख रहा हूँ। तो ये जो महिलाओं को इक्वल इसमें स्थान देना, ये भी आपके एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ी आ, आ, कामयाबी है, जहाँ ये एक अचीवमेंट है। तो इसके साथ साथ एक और जो बात है कि भाई जब हम आ, एक संग आएंगे, एक संग बैठ के घर से लाकर खाएंगे, तो हमारे अंदर जो ऊंच और नीच की जो भावना सदियों से धुम्मस करी हुए है ब्राह्मणवाद ने, वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। और इसका रिफ्लेक्शन जो है, जब हम इकट्ठे आएंगे, इकट्ठा मिलके बैठ के खाएंगे, किसी को ये एहसास नहीं होगा कि कौन नीचे बैठा कौन ऊपर बैठा, हम सारे नीचे बैठ के खाएंगे। तो उससे एक चीज और नजर आई है जो आज मैं चाहूंगा कि अगर हम ऐसा एक समाज निर्माण करेंगे तो उस समाज में से अगर कुछ लोग हमारे पॉलिटिक्स भी करना चाहेंगे, पॉलिटिक्स में भी जाना चाहेंगे, यही इसी भावना को लेकर कि भाई हमारे अंदर ऊंच नीच, छुआछात, ये जात वो जात, इसका सारा खत्म हो जाएगा और हम इकट्ठे मिलकर एक जगह वोट डालेंगे तो सत्ता से हमें कोई रोक नहीं पाएगा। ये मुझे दिखाई दे रहा है।
ये आपके संघ ने आपके ये जो आपका ये जो प्रोजेक्ट है be the people and Saman Sangh, इसमें बहुत सी मुझे झलकियाँ ऐसी नजर आती हैं जो इस काम को पूरा करेंगे कि जो कारवां बाबा साहब का हम बहुत पीछे चला गया था उसको हम धीरे धीरे अगर अपने जीवन में बहुत गति से आगे नहीं ले जाके पाए तो कम से कम वहां ले आए जहां बा, तक बाबा साहब छोड़ के गए थे। ये मुझे नजर आ रहा है।
बहल सर, इसमें समण संघ में आपको कमी कौन कौन सी आ रही नजर जो दूर की जाए?
देखिए, वैसे तो आ, किसी भी संगठन की कमियां पब्लिकली डिस्कशन नहीं होनी चाहिए, आ, आ, लेकिन आ, मुझे एक ही कोई मुझे इसमें कमी नज़र नहीं आ रही। मुझे डर थोड़ा, कई बार थोड़ी सी इस चीज़ का डर रहता है कि जैसे दूसरे संगठनों में या जैसी हमारी पॉलिटिकल पार्टियों में मनुवाद ने इंटरवीन करके उनको आपस में लड़ाना, आपस में तोड़ फोड़ करना और एक से दो करना, ये सारा कुछ करने में वो कामयाब हो गया है। डर मुझे इसका लगता है कि ये हमारे संगठन के साथ भी वो ऐसा ना कर पाए। मुझे उम्मीद है आप लोगों ने बहुत अच्छे प्रिकॉशन ले रखे हैं। एक तो हमें इस चीज़ की होनी चाहिए। दूसरा ये है कि अगर मान लो जो जो आपका ये कंसेप्ट है कि भाई हम जो भी पहले स्पोक्समैन बनाएंगे, वो स्पोक्समैन फिर जितने भी हमारे सिद्धांत हैं उनको लाएंगे, उनको पास करेंगे, उसको जा तो इसमें कई बार ऐसा होता है कि वे बहुत से लोग जो स्पोक्समैन नहीं हैं, जो जहाँ स्पोक्समैन बनने के वो अपने आप को ऑफर नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनकी उनका योगदान भी, उनका भी किसी ना किसी तरीके से आ, आ, उनकी बातचीत को भी हमें ध्यान में रख के उनका भी हिस्सेदारी का हमें तय करना चाहिए कि भाई कैसे हम उनकी हिस्सेदारी तय कर सकते हैं। बाकी मुझे इसमें आ, कोई ऐसा अभी तक आया नहीं है। देखो, किसी भी संगठन में जहां भी दो बर्तन पड़े होंगे वो शोर शोर तो करेंगे, तो आपका संगठन कोई उससे आ, कोई अलावा नहीं है। आपका भी एक संघ है, संघ में लोग हैं, जहां लोग आएंगे, अच्छे लोग भी आएंगे, बुरे लोग भी आएंगे, काम करने वाले लोग भी आएंगे, टांगे अड़ाने वाले लोग भी आएंगे, इसमें जान की बाजी लगाने वाले भी लोग आएंगे और इसमें आपकी टांगे पीछे खींचने वाले लोग भी आएंगे। तो हमें सभी को जैसे भगवान बुद्ध ने हर इंसान को उंगली मार को अपने संग में लेकर उसकी सारी बुरी आदतें छुड़ाकर उसको अच्छा बनाकर अपने संग को आगे बढ़ाया था। हम भी जो हमारे अंदर बीच में कुछ लोग गलत धारणा के हैं, गलत सोच विचार के हैं, उनको अच्छा बनाकर, उनको समझाकर और उनको संघ की सारे सिद्धांतों से वाकिफ करवा के उनकी बुरी आदतें छुड़ाकर हमको उनकी अच्छे विचारों को, उनके अच्छे विचार बनाकर आपको संघ में लेना है। जैसे जैसे हमारे, देखिए बाबा साहब Ambedkar ने जब हमें शिक्षा का अधिकार दिया था तो उनका ये मानना था कि शिक्षा से इंसान के विचार बदलते हैं और विचार से इंसान के व्यवहार बदलते हैं और व्यवहार से जो इंसान है उसका आचार बदलता है। आचार बदल जाता है तो दुनिया का हर चीज बदलने का रास्ता आपके सामने खुल जाता है। आज अगर मैं तय करके बैठा हूं कि मुझे अपने आप को कामयाब रखने के लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़े वो मैं कुर्बानी देने को तैयार हूं, तो दुनिया की कोई ताकत मुझे फेल नहीं कर सकती। ऐसी ही भावना अगर मेरे संघ के लोगों के बीच में आ जाए कि हमें इस संघ में काम करके इस संघ को कामयाब करवाना है और मैं किसके आगे खड़ा हूं, मैं किसके पीछे खड़ा हूं, मैं किसके दाएं खड़ा हूं, बाएं खड़ा हूं, इसका अनुभव छोड़कर मैं किस काम में लगा हूं, उस काम को मैं कितना आगे ले जा रहा हूं और कितना ले जा सकूंगा, ये धारणा से कि भाई जो कुछ मैंने एंजॉय किया अपनी जिंदगी में, मैं अपने बच्चों के लिए अगर वैसा नहीं तो अगर उससे अच्छा नहीं तो कम से कम वैसा वातावरण तो छोड़ के जाऊं, वैसे राइट्स तो छोड़ के जाऊं, वैसा संविधान तो छोड़ के जाऊं। तो अगर हम इस मानता से, इस जो मिशनरी भावना से हम काम करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपका संघ किसी तरीके से फेल हो जाएगा या किसी तरीके से पीछे रह जाएगा। मैं तो अपनी शुभकामनाएं देता हूं और मुझे जितने भी लोग हैं आपके संघ में काम कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। डेली तीन तीन चार चार घंटे एक जूम मीटिंग में आकर अपना योगदान देना, ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। इसको, इसके आगे बढ़ने के चांसेस मुझे बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। हम आगे बढ़ेंगे, जुड़ेंगे, जोड़ेंगे, एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे का साथ सहयोग करेंगे। तो इन्हीं बातों के साथ मैं आपका धन्यवाद फिर एक बार करता हूँ।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Sadhu, sadhu, sadhu.